Hello student, welcome to English and Commerce Pathshala. This is Mahesh Nagar and uh, आज के इस वीडियो में मैं आपको बता रहा हूँ कि क्लास टेंथ जो है एमपी बोर्ड का जो एग्ज़ाम 2021 का होना था वो कैंसिल हो चुका है और क्लास ट्वेल्थ के टाइम टेबल के बारे में भी हम बात करेंगे कि कब तक ये आ जाएगा और किस तरह से एग्ज़ाम हो सकती है। तो एट वेरी फ़र्स्ट मैं आपको ये बता दूँ कि कई बार जो है ये हो चुका है कि कई बार ये न्यूज़ भी आ चुकी है कि टेंथ की एग्ज़ाम कैंसिल है कैंसिल है कैंसिल है। लेकिन फाइनली बोर्ड ने जो ऑफिशियली नोटिफिकेशन है वो अपलोड कर दिया है। तो देख लेते हैं कि जो ऑफिशियल नोटिफिकेशन है वो क्या है और किस तरह से आपका पेपर बन यानी कि आपका रिजल्ट जो है वो किस तरह से बनेगा, किस तरह से मार्किंग की जाएगी और आपको कितने नंबर आ सकते हैं। दूसरा एक और सवाल कई कई स्टूडेंट के दिमाग में होंगे कि क्या हम फेल भी हो सकते हैं, तो उसका भी क्लेरिफिकेशन हम कर लेते हैं और वीडियो को आप लास्ट तक देखिएगा ताकि सारी चीज़ें आपको समझ में आ जाए कि आपका रिजल्ट किस तरह से बनेगा और कितने मार्क्स आपको मिल सकते हैं। तो पहले नोटिफिकेशन और फिर बाद में हम रिजल्ट किस तरह से बनेगा उस पर बात करते हैं। तो स्टूडेंट ये रहा माध्यमिक शिक्षा मंडल मध्य प्रदेश भोपाल का ऑफिशियल नोटिफिकेशन, भोपाल दिनांक 14 मई 2021। इसमें लिखा है कि कोरोना संक्रमण की गंभीरता को दृष्टिगत रखते हुए माध्यमिक शिक्षा मंडल द्वारा आयोजित high school, higher secondary higher secondary व्यावसायिक diploma in pre board sorry pre school education शारीरिक प्रशिक्षण पत्रोपाधि परीक्षाएँ मंडल के पत्र क्रमांक 2011 पस 2021 भोपाल दिनांक 14 अप्रैल 2021 द्वारा एक माह के लिए स्थगित किए जाने संबंधी आदेश प्रसारित किए गए हैं। राज्य में लोक स्वास्थ्य एवं लोक हित में नोवेल कोरोना वायरस कोविड 19 के संक्रमण से बचाव हेतु एवं परीक्षा केंद्रों विद्यालयों में एक स्थान पर परीक्षार्थियों के समूह में एकत्रित उपस्थित होने के परिणाम स्वरूप उक्त संक्रमण के संभावित खतरे की रोकथाम करने के उद्देश्य से एवं छात्र हित में वर्तमान परिस्थिति की गंभीरता को दृष्टिगत रखते हुए हाई स्कूल परीक्षा वर्ष 2021 का आयोजन नहीं किया जाने का निर्णय लिया गया है। कौन सी परीक्षा का? हाई स्कूल की परीक्षा का आ, को न लिए जाने का निर्णय लिया गया है। हायर सेकेंडरी हायर सेकेंडरी व्यावसायिक diploma in pre school education शारीरिक प्रशिक्षण पत्रोपाधि परीक्षाओं के परिणामों के आधार पर छात्रों को विश्वविद्यालयों एवं उच्च एवं अन्य उच्च अध्ययन की संस्थाओं में प्रवेश दिया जाता है। कोरोना संक्रमण की उपस्थिति की स्थिति को दृष्टिगत रखते हुए इन कक्षाओं की सैद्धांतिक एवं प्रायोगिक परीक्षाएँ आगामी आदेश तक स्थगित की गई है। कोरोना संक्रमण सामान्य होने की स्थिति में परीक्षा आयोजन की सूचना 20 दिवस पूर्व दी जाएगी। यानी कि टाइम टेबल एग्जाम स्टार्ट होने से 20 दिन पहले आपको टाइम टेबल मिलेगा। तो टाइम टेबल का इंतजार मत करिए, क्योंकि इसमें क्या होगा कि अगर आप टाइम टेबल का इंतजार करेंगे तो आपकी प्रिपरेशन नहीं हो पाएगी। आगे देखते हैं, हाई स्कूल परीक्षा वर्ष 2021 का आयोजन नहीं किए जाने के फलस्वरूप नियमित एवं स्वाध्यायी छात्रों के परीक्षा परिणाम तैयार किए जाने संबंधी परिपत्र की प्रति व्यापक प्रसार हेतु संलग्न प्रेषित है। संलग्न उपरोक्त परिपत्र, तो नीचे कुछ परिपत्र दे रखा है, उसके आधार पर आपको समझ में आ जाएगा। ठीक है, तो ये पहली वाली जो पॉइंट है वो सेम है। दूसरे पॉइंट को हम देखते हैं कि राज्य में लोक स्वास्थ्य एवं लोक हित में नोवेल कोरोना वायरस कोविड 19 के संक्रमण से बचाव हेतु एवं परीक्षा केंद्रों ये वो का वही है, लेटर वो का वही है, लेकिन इसमें जो नीचे कुछ दिया गया है कि नियमित छात्र परीक्षार्थियों हेतु क्या किया जाना है, तो वो देखिए आप, ये आपके काम की है और यहाँ पर पता चल जाएगा कि आपका रिजल्ट कैसे बनेगा। प्रत्येक विद्यार्थी की अर्धवार्षिक परीक्षा, प्री बोर्ड परीक्षा, यूनिट टेस्ट एवं आंतरिक मूल्यांकन के अंक शालाओं में उपलब्ध हैं। अन्य तीन उक्त तीन प्रकार के मूल्यांकन का अधिभार नियम नियत किया जाकर प्रत्येक परीक्षार्थी को शालाओं द्वारा 100 अंकों में से प्राप्त अंकों की गणना की जाएगी। यानी कि आपकी यूनिट टेस्ट, आपकी अर्धवार्षिक परीक्षा और आपकी प्री बोर्ड जो एग्जाम हुई थी, उन तीनों के बेस पर अधिभार लिया जाएगा, यानी कि थोड़ा-थोड़ा सबसे लिया जाएगा। कैसे लिया जाएगा वो देखिए आप। माध्यमिक शिक्षा मंडल द्वारा आंतरिक मूल्यांकन के अंक भरने हेतु ओएमआर शीट्स जो है शालाओं को प्रेषित की गई हैं। इन ओएमआर शीट्स में विषयवार अधिकतम 20 अंक भरे जाने का प्रस्ताव है। प्रत्येक विद्यार्थी परीक्षार्थी को विषयवार 100 में से प्राप्त अंकों को शाला द्वारा 20 अंकों में से प्राप्त होने वाले अंकों में प्रोराटा आधार पर परिवर्तित कर इन प्राप्तांकों को मंडल द्वारा प्रेषित ओएमआर शीट्स में विषयवार अंकित किया जावे। अर्धवार्षिक प्री बोर्ड परीक्षाओं में से किसी एक परीक्षा का 50% अधिभार यूनिट टेस्ट, एक से अधिक यूनिट टेस्ट आयोजित कराए गए हों तो जिस यूनिट टेस्ट में अधिकतम अंक अर्जित किए गए हों या 30% अधिभार तथा आंतरिक मूल्यांकन हेतु 20% अधिभार नियत किया गया है। यानी कि कहने का मतलब यह है कि 100 नंबर टोटल होंगे, ठीक है। अब वो 100 नंबर कैसे होंगे? आपकी तीन परीक्षाएँ हैं, उन तीन परीक्षाओं में से, यानी कि अर्धवार्षिक परीक्षा या प्री बोर्ड परीक्षा, इन दो परीक्षाओं में से, सॉरी, इन दो परीक्षाओं में से जिसमें आपको सबसे ज्यादा मार्क्स मिले, जैसे अर्धवार्षिक में आपको 70 मिले हैं और प्री बोर्ड में आपको 80 मिले हैं, तो 80 का 50% यानी कि 40 मार्क्स उसमें से लिए जाएँगे। उसके बाद जो यूनिट टेस्ट आपके हुए हैं, जैसे एक से ज्यादा यूनिट टेस्ट हुए होंगे, दो तीन, तो उन जैसे तीन यूनिट टेस्ट हुए तो तीन यूनिट टेस्ट में सबसे ज्यादा अंक जिस यूनिट टेस्ट में आपको आए हैं उसको 30% लिया जाएगा और 20% जो है वो आपका जो प्रोजेक्ट वर्क है उसके दिए जाएँगे।
इस प्रकार यदि परीक्षार्थी को उपरोक्त फार्मूले के आधार पर यदि किसी विषय में 100 में से कुल 80 अंक प्राप्त होते हैं तो ओएमआर शीट में प्रो राटा बेसिस पर 80 अंक का 20 परसेंट, यानी कि 80 का 20 परसेंट कितने होते हैं? 16 अंक अंकित उस ओएमआर शीट में किए जाएँगे। ठीक है, समझ में आया होगा आई थिंक आपको। फिर बता देता हूँ कि जैसे आपकी प्री बोर्ड और अर्धवार्षिक दो परीक्षाएँ हुई, उसमें जिसमें आपको मैक्सिमम मार्क्स मिले, जिसमें आपको ज़्यादा नंबर मिले हैं, उस ज़्यादा नंबर वाले को उठाना है, उसका 50 परसेंट करना है, यानी कि आधा करना है, तो 100 में से ये 50 नंबर में से आ गया आपको। उसके बाद आपके जो दो तीन यूनिट टेस्ट हुए, उन यूनिट टेस्ट में से सबसे ज़्यादा जिस यूनिट टेस्ट में आपको नंबर मिले हैं, उस यूनिट टेस्ट को लेना है और उसको 30 परसेंट करना है। अब 30 परसेंट कैसे करेंगे? जैसे यूनिट टेस्ट मान लो आपको 20 मार्क्स का मिला, तो 20 मार्क्स में से मान लो आपको 15 नंबर आए हैं, ठीक है, तो 20 में से आपको 15 आए हैं, तो 100 में से कितने आएँगे वो निकालेंगे पहले। तो 100 में से कितने आएँगे, जैसे कि 25 फाइव ज़ा हंड्रेड होते हैं, तो 15 फाइव ज़ा सेवेंटी फाइव, यानी कि आपको 75 मार्क्स मिले। अब 75 का 30 परसेंट आप निकालोगे, ठीक है, अब वो 30 परसेंट जो निकलेगा वो नंबर जो उधर आपके अर्धवार्षिक और प्री बोर्ड के जो 50 परसेंट मार्क्स है उसमें ऐड कर दिया, ये आपका हो गया 50 और 30 80 नंबर में से आपको कितने मिले। उसके बाद आपको आ, क्या कर, आ, उसके बाद स्कूल क्या करेगा, जो 20 मार्क्स के आपके जैसे प्रैक्टिकल एग्जाम होती थी साइंस में और अदर सब्जेक्ट में आपको 20 20 के प्रोजेक्ट वर्क्स होते थे, उसमें से जितने नंबर मिले हैं, ठीक है, वो भी उसमें ऐड कर देंगे। अब टोटल तीनों का टोटल अगर मान लो आपका 70 होता है तो 70 का 20 परसेंट निकाला जाएगा, तो कितने होंगे वो 14 मार्क्स होंगे। तो वो 14 नंबर ओएमआर शीट में डालकर स्कूल जो है वो भेज देगा बोर्ड को, ठीक है। इस तरह से ये आपका रिजल्ट तैयार होगा और फिर बोर्ड जो है वो उसको फिर 100 परसेंट करके और आपके जो मार्कशीट है उसमें अंक डाल देगा। आगे है हाई स्कूल के विज्ञान, एनएसक्यूएफ एवं अन्य विषयों की प्रायोगिक परीक्षा आयोजित नहीं की जाएगी, किंतु प्रायोगिक भाग की ओएमआर शीट में परीक्षार्थियों को उनके वार्षिक प्रदर्शन के आधार पर आंतरिक मूल्यांकन की भांति संबंधित संस्था द्वारा ओएमआर शीट में अंक प्रदान किए जाएँगे। यानी कि इसमें भी जैसे बाकी में करना है वैसे ही इसमें करना है। प्रत्येक शाला प्राचार्य का यह दायित्व होगा कि अर्धवार्षिक परीक्षा, प्री बोर्ड परीक्षा, यूनिट टेस्ट एवं आंतरिक मूल्यांकन, जिसके आधार पर सभी छात्रों का विषयवार मूल्यांकन किया गया है, से संबंधित विषयवार मूल अभिलेख, उत्तर पुस्तिकाएँ, यूनिट टेस्ट संबंधी उत्तर पुस्तिकाएँ, प्रोजेक्ट वर्क, प्रेजेंटेशन आदि शाला में शील्ड बंद लिफाफे में संधारित किया जाएगा। किसी प्रकरण में न्यायालयीन अन्य प्रकरण उद्भुत होने की स्थिति में मंडल द्वारा चाहे जाने पर शाला प्राचार्य उक्त अभिलेख मंडल को उपलब्ध कराना अनिवार्य होगा। यानी कि ये स्कूल के लिए है कि स्कूल को सारे रिकॉर्ड मेंटेन करना होंगे और उसके बाद ही जो है वो उस तरह से ऐसे नहीं कि मन से कोई भी स्कूल जो है वो टेस्ट लिए नहीं लिए फिर भी सेंड कर दे, ऐसा नहीं होगा। उसका सील्ड जो लिफाफा है उसमें पैक करके सारे रिकॉर्ड जो है वो रखना होंगे। मंडल स्तर पर इस प्रकार प्राप्त विषयवार अंकों के आधार पर पुनः प्रोराटा आधार पर छात्रों के सैद्धांतिक परीक्षा के अंकों की 80 में से प्राप्तांक गणना करते हुए परीक्षा परिणाम तैयार किया जाएगा। परंतु यह परीक्षा परिणाम निम्न शर्तों के अध्यधीन होगा। कैसे, क्या क्या शर्तें हैं? प्रत्येक विद्यालय का विगत तीन वर्षों के औसत अंक मंडल द्वारा शालाओं को उनके एमपी ऑनलाइन में लॉगिन में उपलब्ध कराए जाएँगे। यानी कि ये बोर्ड का काम है। बोर्ड एमपी ऑनलाइन पर तीन साल के जो औसत अंक है वो अपलोड करेगा। तीन वर्षों में से सर्वश्रेष्ठ औसत अंक शाला के लिए बेंचमार्क होंगे। यानी कि तीन साल का जो, जैसे कि आ, किसी स्कूल में हाई स्कूल की परीक्षा पिछले तीन सालों में हुई है, तो उन तीन सालों का, जैसे 2021 की आपका बनेगा तो 2020, 19 और 18, इन तीन सालों के जो औसत मार्क्स है, जो एवरेज मार्क्स हैं, वो बेंचमार्क होगा। अर्थात कहने का मतलब यह है कि वर्ष 2021 में शाला में औसत अंक तीन वर्षों के औसत अंकों में सर्वश्रेष्ठ से दो प्रतिशत से ज्यादा हो सकेगा। यानी कि कभी रिजल्ट जो है वो औसत मार्क्स, जैसे साइंस की ले लेते हैं अपन, कि साइंस में किसी स्कूल में 80 स्टूडेंट थे या मान लो कि 10 स्टूडेंट थे, तो 10 स्टूडेंट को औसत जो एवरेज मार्क्स है, किसी को 80 आया, किसी को 90 आया, किसी को 92 आया, किसी को 50 आया, किसी को 33 आया, इन सब का एवरेज निकाला जाएगा। और उस एवरेज में जैसे एवरेज बन रहा है 70 का, तो इस साल का जो एवरेज है वो 72 हो सकता है, इससे ज्यादा नहीं हो सकता। जो सबसे बेस्ट है उससे दो परसेंट ज्यादा हो सकता है। यानी कि बहुत लिमिटेड जो स्टूडेंट मतलब कमजोर है उनको कमी मार्क्स देना पड़ेगा, क्योंकि जो टैलेंटेड है वो उनको ज्यादा देना ही पड़ेगा, सिंपल सी बात है। उदाहरण स्वरूप यदि किसी शाला का विगत तीन वर्षों में सर्वश्रेष्ठ औसत अंक बहत्तर प्रतिशत है, तो इस वर्ष शाला द्वारा प्रदत्त समस्त छात्रों को समस्त विषयों में प्रदत्त अंकों का औसत 72 से 74 के तक होना चाहिए, इससे ज्यादा नहीं होना चाहिए। यदि किसी शाला के तीन वर्षों में से कम अर्थात दो या एक वर्ष के औसत अंक की उस शाला के सर्वश्रेष्ठ औसत अंक माने जाएँगे। यदि किसी शाला का पूर्व वर्षों का डेटा उपलब्ध नहीं है तो ऐसी स्थिति में विगत तीन वर्षों के सर्वश्रेष्ठ प्रदेश औसत अंकों को उस साला हेतु बेंचमार्क माना जाएगा। यानी कि कोई स्कूल जैसा है जिसको मान्यता नहीं थी, अभी एक ही बैच निकली है, उसमें एक ही साल हुआ है, दो साल हुए हैं, तो उस कंडीशन में फिर यहाँ पर जो पूरा प्रदेश का औसत अंक है उसके आधार पर ही नंबर देना होगा, यानी कि उसका रिजल्ट और खराब आने वाला है। सालावार विगत तीन वर्षों के औसत अंकों की गणना करते समय अनुपस्थित, ठीक है, के छात्रों के अंक शून्य तथा पास अंकित छात्रों हेतु 33 अंक मान्य करते हुए औसत अंकों की गणना की जाएगी। जो केवल पास हुए थे उनको 33 और जो अनुपस्थित थे उनको शून्य माना जाएगा, मतलब उनको कैलकुलेट नहीं किया जाएगा। सालावार औसत अंकों की गणना निम्नानुसार की जावे। किस तरह से करना है वो अब देख लेते हैं। सर्वप्रथम समस्त छात्रों के समस्त विषयों के प्राप्तांकों का योग करेंगे। प्रायोगिक भाग वाले विषयों में प्रायोगिक परीक्षा के अंक जोड़ते हुए प्रत्येक विद्यार्थी को 100 में से अंक प्रदान करें। जैसे आपका परसेंट है 80 परसेंट, किसी दूसरे का 70 परसेंट है, किसी का thirty sorry thirty five percent है, तो इन परसेंट जो औसत औसत है सबका औसत सबका ऐड किया जाएगा और फिर सबका परसेंट एवरेज निकाला जाएगा। इस तरह से यहाँ पर एग्जाम्पल भी दे रखा है किस तरह से होगा वो नीचे हम देखते हैं। इस प्रकार प्राप्त संख्या को साला की कुल प्राप्त संख्या से भाग यानी कि डिवाइड करना है। भाग देने पर प्राप्त संख्या की ही आपकी साला के हाई स्कूल परीक्षा वर्ष 2021 के औसत अंक होंगे। उदाहरण स्वरूप यदि आपकी शाला में कुल 92 छात्र हैं तथा समस्त छात्रों के समस्त विषयों के प्राप्तांकों का योग तीस हजार चार सौ उनसठ है, तो तीस हजार चार सौ उनसठ डिवाइडेड बाय 92 स्टूडेंट और एवरेज कितना आ गया 331.16। ठीक है, ये एवरेज हो गया। अब ये जो अंक है ये ही आपकी शाला के औसत अंक है तथा इस अंक का प्रतिशत 55.159 है। ठीक है, अब three thirty one point one six में जैसे छह विषय है तो छह का डिवाइड करेंगे आप फिर, तो छह का डिवाइड किया तो कितना आ गया आपका परसेंटेज 55.19 परसेंट है। अब ये 55.19 किसी एक का नहीं रहेगा, इसमें स्कूल पर डिपेंड करेगा कि वो किस स्टूडेंट को कितना देता है और किसको कम देता है, यानी कि इसके ऊपर नीचे होगा, लेकिन सबका टोटल मिलाने के बाद 55.19 परसेंट ही होना चाहिए, इससे ज्यादा नहीं होना चाहिए। ओएमआर शीट में अंक भरते समय यदि किसी शाला द्वारा उपरोक्त शर्त का उल्लंघन किया जाकर सर्वश्रेष्ठ औसत से अधिक अंक प्रदान किए जाते हैं तो ऐसी स्थिति में मंडल स्तर पर परीक्षा परिणाम तैयार करते समय अंकों का मॉडरेट मॉडरेशन इस प्रकार किया जाएगा कि शाला के समस्त छात्रों के औसत अंक विगत तीन वर्षों के सर्वश्रेष्ठ औसत या औसत के बराबर या औसत से दो प्रतिशत अधिक की सीमा में ही रहे। ये आपको ध्यान रखना है, मतलब स्कूल को ये ध्यान रखना है। यदि किसी शाला द्वारा सर्वश्रेष्ठ औसत से कम अंक प्रदान किए जाते हैं तो उन अंकों को यथारूप स्वीकार कर लिया जाएगा। इस स्थिति में अपवर्ड मॉडरेशन नहीं किया जाएगा। यानी कि किसी स्कूल ने अगर 72 परसेंट उसका रिजल्ट रहता है और वो 75 परसेंट बना के दे देता है, तो उल्लंघन हो रहा है, मतलब 72 परसेंट होना चाहिए, बल्कि वो कितना पहुँच रहा है, 75 पहुँच रहा है। तो स्कूल फिर क्या करेगा, उसको 74 पर लाकर खड़ा कर देगा, यानी कि बोर्ड क्या करेगा, उसको 74 पर लाके खड़ा कर देगा, यानी कि वो बोर्ड खुद कम कर देगा। लेकिन अगर आपने 72 की जगह 70 परसेंट रिजल्ट बना के दिया तो बोर्ड इसमें अपवर्ड यानी कि बढ़ाकर नंबर नहीं देगा, उतना ही देगा। फिर उपरोक्त शर्त के उल्लंघन की स्थिति में मंडल द्वारा मॉडरेशन इस प्रकार किया जाएगा कि समस्त परीक्षार्थियों के अंकों में समानुपातिक कटौतरा हो। अंकों के कटौतरे हेतु विषयों का क्रम कैसे रहेगा? तृतीय भाषा, उसके बाद प्रथम भाषा, उसके बाद द्वितीय भाषा, उसके बाद सामाजिक विज्ञान, उसके बाद विज्ञान एवं गणित। इस तरह से इनमें सबसे पहले कहाँ किसमें से नंबर डिडक्ट किए जाएँगे? थर्ड लैंग्वेज में से, उसके बाद फर्स्ट लैंग्वेज में से, उसके बाद सेकंड लैंग्वेज में से, उसके बाद सामाजिक विज्ञान, उसके बाद विज्ञान और फिर गणित में से नंबर कम किए जाएँगे। साथ ही उपरोक्त शर्त का उल्लंघन करने वाली संस्थाओं के विरुद्ध मान्यता समाप्ति संबंधी कार्रवाई आयुक्त लोक शिक्षण के माध्यम से की जाएगी, यानी कि ऐसे स्कूल की मान्यता भी खत्म हो जाएगी। अनुत्तीर्ण होने वाले परीक्षार्थियों को न्यूनतम उत्तीर्णांक 33 प्रतिशत प्रदान करते हुए उत्तीर्ण घोषित किया जावे, यानी कि अगर हाफ ईयरली यूनिट टेस्ट और इस तरह से अगर वो बन रहा है आपका रिजल्ट, तो उसमें उनको 33 परसेंट करके पास करना होगा, उनको फेल नहीं करना है, मतलब यानी कि फेल होने के चांसेस खत्म। समस्त विषयों में अनुपस्थित रहने वाले परीक्षार्थियों को अनुत्तीर्ण घोषित किया जाएगा एवं अगले सत्र में पुनः परीक्षा में सम्मिलित होना होगा। अगर इन एग्जाम में कोई एब्सेंट था तो उसको फेल माना जाएगा, उसको पास नहीं किया जा सकेगा, वो अगले साल फिर टेंथ की एग्जाम देगा। यही प्रक्रिया जो है वो अंध, मूक, बधिर श्रेणी के परीक्षार्थियों के लिए भी लागू होगी। अब बात कर लेते हैं अगर आप प्राइवेट स्टूडेंट हैं तो क्या होगा। स्वाध्यायी परीक्षार्थियों हेतु, चूँकि स्वाध्यायी छात्रों हेतु आंतरिक मूल्यांकन का प्रावधान नहीं होता है, यानी कि 20-20 नंबर नहीं मिलते हैं, ऐसी स्थिति में हाई स्कूल परीक्षा 2021 में सम्मिलित होने वाले समस्त स्वाध्यायी छात्रों को न्यूनतम उत्तीर्ण अंक 33 परसेंट करते हुए मंडल द्वारा अंक सूचियाँ जारी की जाएगी। लेकिन जितने भी, यानी कि जितने भी प्राइवेट स्टूडेंट है जिनने फॉर्म डाला है, वो सभी जो है वो क्या हो जाएँगे, पास होंगे सिर्फ 33 परसेंट से। यदि कोई नियमित या स्वाध्यायी परीक्षार्थी अपने अंकों प्रणाली से असंतुष्ट है तो भविष्य में आयोजित परीक्षा में सम्मिलित हो सकेगा। इसके संबंध में मंडल द्वारा भविष्य में नीति तय की जाएगी। अभी कुछ डिसाइडेड नहीं है कि फ्यूचर में कोई एग्जाम ली जा सकती है जिसमें आप अपियर करके और उस 33 परसेंट से ज़्यादा मार्क्स ला सकते हैं। इस वर्ष हाई स्कूल परीक्षा 2021 में सम्मिलित होने वाले छात्रों को पूर्व वर्षानुसार बेस्ट ऑफ फाइव पद्धति का लाभ देते हुए अंक सूचियों में केवल श्रेणी अंकित की जाएगी, किंतु इस वर्ष हाई स्कूल परीक्षा की प्रावीण्य सूची मेरिट लिस्ट जारी नहीं की जाएगी, यानी कि बेस्ट ऑफ फाइव तो रहेगा लेकिन मेरिट लिस्ट जो है वो नहीं होगी।
अतः उपरोक्तानुसार नियमों को पालन सुनिश्चित करते हुए हाई स्कूल परीक्षा 2021 की आंतरिक मूल्यांकन एवं प्रायोगिक परीक्षा की ओएमआर शीट में अंक भरकर मंडल द्वारा निर्धारित प्रक्रिया अनुसार ओएमआर शीट्स के सील्ड लिफाफे दिनांक 30 मई 2021 तक ज़िले के समन्वयक संस्था में अनिवार्यता जमा करे। यानी कि आज 15 मई है 30 मई तक स्कूलों को टाइम दिया गया है, उससे पहले स्कूल को जो है वो क्या करना है, वहाँ पर सबमिट करना है ज़िले स्तर पर, जिला स्तर पर, ताकि उसका जो है वो रिजल्ट बनकर तैयार हो जाए। तो I hope कि आपको ये चीज़ें समझ आ गई होगी किस तरह से आपका रिजल्ट बनेगा। अगर कोई टीचर भी देख रहे हैं, कोई प्रिंसिपल देख रहे हैं, तो उनको भी ये नोटिफिकेशन मिल गया होगा और वो भी इसी बेस पर जो है वो जो रिजल्ट है स्कूल का वो प्रिपेयर करेंगे। तो स्टूडेंट्स, टेंथ आपकी हो चुकी है। अगर आप को लगता है कि हम फेल होने वाले हैं तो आप स्टडी कंटिन्यू रखिए, और अगर आपको लगता है कि नहीं नहीं हमें तो एग्ज़ाम देना है, तो बाद में जब भी बोर्ड एक नई नीति बनाकर और ऐसे अगर आवेदन आते हैं स्टूडेंट्स के कि हमें एग्ज़ाम देना है, हम असंतुष्ट है, तो जब बोर्ड एग्ज़ाम कंडक्ट करेगा तब आप अपियर करके और जो बोर्ड ने जो प्रणाली, जो स्कीम बताई है, इस स्कीम उससे अगर आप सेटिस्फाई नहीं है तो बाद में आप एग्ज़ाम देके उससे ज़्यादा मार्क्स ला सकते हैं। लेकिन अगर बोर्ड ने आपको मान लो 45 परसेंट दे दिया और बाद में आप फेल हो जाते हैं एग्ज़ाम में अपियर करने पर, तो फिर आप फेल माने जाएँगे, फिर आप पास नहीं होंगे, ठीक है ना। तो ये चीज़ भी आपको ध्यान रखना है। तो स्टूडेंट्स, आज के इस वीडियो में इतना ही। Thank you very much.